नमस्कार साथियों, मैं रामकुमारशास्त्री आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। संस्कृत सरस्वती परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पिछली कक्षा में जैसा कि हम टेस्ट सीरीज़ की बात कर रहे थे और इस टेस्ट सीरीज़ की श्रृंखला में हम पढ़ते पढ़ते काफ़ी आगे भी निकल आए हैं। व्यंजन संधि का प्रसंग था और व्यंजन संधि में हम पूर्व की जो हमारी इष्टत्व और इष्टत्व संधियाँ हैं इनका विस्तार से हम विवेचन कर भी चुके हैं और इसमें हमने जो अपवाद हैं उनको भी साथ ले लिया है। अब हम इसके बाद का जो संधि कार्यक्रम है वो पढ़ेंगे। जल्दी से आप एक बार इस वीडियो के लिंक को सभी जगह फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप आदि पर आप शेयर कर दीजिएगा, टेलीग्राम पर आप शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी साथी अपने अपने साथ जुड़ सकें और इस वीडियो से लाभान्वित हो सकें। जल्दी से आप सभी एक बार इस वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इसको शेयर कर डाला तो फिर लाइफ चिंगा लाला। <laughs> जल्दी से शेयर कर लीजिएगा। नमस्कार सभी को, सुप्रभात, प्रणाम, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, प्रणाम योगेश जी, नवीन जी नमस्ते, सरिता जी, निर्मला जी नमस्ते, मोद सर नमस्कार, यादव साहब नमस्कार, नमस्कार, एजुकेशन नमस्ते, प्रणाम आप सभी को। एक बार आप जल्दी से वीडियो के लिंक को शेयर करो भैया, जल्दी से, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे जो साथी हैं आप उनको बुलाइएगा। <clears throat> ठीक है, जहाँ से हमने इस संधि के कार्यक्रम को छोड़ा था वहीं से हम वापस पकड़ेंगे और प्रयास करता हूँ कि आपकी परीक्षा के प्रश्न संधि संबंधी यदि कोई हो तो आपका यहीं से मिले। तो एक बार जल्दी से वीडियो के लिंक को आप शेयर कर दीजिएगा। मैं चलता हूँ थोड़ा साइड में, छोटा हो जाता हूँ मैं, ठीक है। <clears throat> बहुत अच्छी बात है, बुला लीजिए सबको जल्दी से। 10 प्रश्न की चर्चा हम कर लिए थे, 11वां प्रश्न हमारे सामने है। <clears throat> Video के लिंक को आप शेयर करें एक बार जल्दी से। नमस्कार सभी को, राधे राधे, जय राम जी की, प्रणाम भाई साहब सभी को नमस्कार, प्रणाम, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम। चलिए शेयर कर दीजिएगा आप। मैं लेकर चलता हूँ आपको प्रश्न संख्या 10 के बाद हम 11 की चर्चा करने वाले थे। प्रश्न है हमारा, इससे पहले भी हमने जो प्रश्न पढ़ा है वो भी इसी तरह का था। अपदांत जस्तु संधि कुत्र अस्ति, कि अपदांत जस्तु संधि का कार्य कहाँ हुआ है। तो पद और अपद को मैं आपको बता भी रहा था कि जो शब्द रूप होता है या धातु रूप होता है वो आपका पद कहलाता है, और उसके पीछे कोई संधि कार्य आप जस्तु का कर रहे हो तो उसको हम पदांत जस्तु संधि कहते हैं, और यदि वो पद नहीं है तो उसको अपदांत जस्तु संधि कहते हैं। जैसे देखिए वापस 11वां प्रश्न है आपके सामने, अपदांत जस्तु संधि कुत्र अस्ति, कि अपदांत जो जस्तु संधि है वो कहाँ पर है। अब आप सीधा याद रखिएगा, कोई शब्द का रूप या धातु से बना हुआ धातु रूप हो तो वो तो पद है, <clears throat> तो वहाँ तो पद के अंत में संधि कार्य हुआ है, लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं ये तो पद है ही नहीं, शब्द रूप या धातु रूप है ही नहीं, तो फिर वो आपका अपदांत संधि कार्य है। बताइए जल्दी से जवाब दीजिएगा आप। उपलभ, आप देखिए उपसर्ग लगा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लब प्लस धी लब्धि ही, अच प्लस हीनम अजहीनम, सत प्लस गति सदगति ही, <clears throat> और जगत प्लस ईशः जगदीशः। इसको अजहीनम समझिएगा आप, अजहीनम है ना, थोड़ा प्रिंट मिस्टेक है, ये मत समझिएगा, इसको जय समझिएगा, ठीक है। <clears throat> कौन सा उत्तर होगा भाई जल्दी बताएं, पकड़ में आया? देखिए अच भी क्या है, शब्द रूप है, अच अचौ अचाह, सत सतौ, सत भी आपका शब्द होता है, जगत जगती जगंती, ये भी आपका संसार का पर्यायवाचक शब्द है। यदि शब्द है तो पद है, क्योंकि पद बने ना, शब्द रूप हैं, तीनों के तीनों पद हैं, इसलिए इनके अंत में ये जो संधि कार्य आप कर रहे हैं, च को, त को और त को, वो वास्तव में पद के अंत में होने वाला संधि कार्य है, इसलिए सब क्या है, पदांत जस्त संधि के उदाहरण हैं। और यहाँ सूत्र लगता है झलाम जसो अंते, सूत्र का नाम क्या है, झलाम जशो अंते। जबकि यहाँ आप देख रहे हो ना, ये लब प्लस दी, लब क्या है, धातु है, धातु का रूप तो है नहीं, लब्धि आदि तो कुछ लिखा नहीं है। तो याद रखिएगा धातु में होने वाला काम आपका अपदांत जस्व संधि का कार्य है। यहाँ पर पहला दूसरा तीसरा चौथा अक्षर भ, उसके बाद में वर्ग का पहला दूसरा तीसरा चौथा, यानी तीसरा चौथा पांचों में से कोई हो तो चौथा है, तो भ के स्थान पर तीसरा क्या हो गया, ब, तो लब्धि बना। च के स्थान पर तीसरा करोगे तो अजहीनम बनेगा। सदगति में सत के स्थान पर तीसरा करोगे सदगति बनेगा। जगत के तय के स्थान पर तीसरा करोगे जगदीश बनेगा। <clears throat> ठीक है, अगला प्रश्न मैं आपके सामने लेता हूँ। एक बार यदि वीडियो को आपने लिंक लाइक नहीं किया हो तो उसे लाइक करें और शेयर भी करें ताकि सभी साथियों को आप जोड़ सकें और सभी लोग इससे लाभान्वित हो सकें। समीचीनम अस्ति <clears throat> कौन सा सही है, जल्दी से जवाब दीजिएगा। सत प्लस आचार सदाचार, सट प्लस ऋतु षड ऋतु, सट प्लस आनंद षडानन, चित प्लस रूपम चिद रूपम। तो समीचीनम अस्ति की जगह यहाँ होना चाहिए समीचीनम नास्ति, क्योंकि तीन ऑप्शन सही हैं भाई साहब, इसलिए आप इसको समझें समीचीन नहीं है, समीचीनम नास्ति न अस्ति ऐसा होना चाहिए। तो तीन उदाहरण सही हैं इसमें, एक उदाहरण गलत है, छाटो जल्दी से जवाब दीजिएगा। ए ब स द। <clears throat> बहुत बढ़िया, कोई भी बिना कमेंट्स करे नहीं रहे, जितना अधिक कमेंट्स आप करेंगे उतना ही अच्छा आपको लगेगा। जल्दी से कमेंट्स करके बताइए। सत प्लस आचार सदाचार, सही है ना भाई? तय के स्थान पर तीसरा किया आ मिल गया तो सदाचार बना, तो ये तो सही है। सट प्लस ऋतु हो षड ऋतु हो, सट प्लस आनंद में ट के स्थान पर ड करोगे षडानन हो जाएगा। चित रूपम में त के स्थान पर तीसरा अक्षर करोगे द, और रूप में रूप बड़ा होता है इसलिए रूपम। यहाँ थोड़ा ध्यान देना था आपको विशेष रूप से, इस प्रश्न का जो हम पूछने का तरीका उसको मैंने चेंज कर दिया है कि जो समीचीन नहीं है उसको आपको छांटना है, ठीक है। <clears throat> अब आ जाइए आप, षड प्लस ऋतु में री जुड़ेगा, ट के स्थान पर ड हुआ, लेकिन जब ड में री जुड़ेगा तो वो ऐसे जुड़ेगा। इस प्रकार जो ड में है वो र है, री नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपका शब्द क्या बनेगा, षड ऋतु है, तो उसको ऐसे लिखना था ऐसे, जबकि यहाँ कैसे लिखा है, र लिखा है, तो षड ऋतु है, षड ऋतु नहीं है। तो यही आपका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये सही नहीं है। बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या 12 के बाद प्रश्न संख्या है आपका 13वां। अब इसमें भी देखिए तारतम्यता प्रश्न की, वीडियो को जल्दी शेयर जरूर कर दें, आप सभी साथियों को जोड़ लें। कह रहा है कि जस्व संधि कुत्र नास्ति। एक उदाहरण ऐसा है जस्व संधि यानी जस्व संधि का कार्य कुत्र माना कहाँ, न अस्ति यानी नहीं है। एक स्थान पर जस्व संधि का कार्य नहीं हुआ है, उसको आपको छांटना है, ठीक है। जैसे क्षुभ प्लस दह, वर्ग का पहला दूसरा तीसरा चौथा अक्षर आगे होना चाहिए और तीसरा चौथा पांचवा या फिर कोई भी स्वर पीछे होना चाहिए। ऐसा होने पर यह ये वर्ण हो तो आगे वाले वर्ण के स्थान पर तीसरा अक्षर होता है। तो कहाँ आपने तीसरा नहीं किया, ऐसे भी आप पकड़ सकते हैं। जैसे शुभ प्लस दह में भ का तीसरा ब किया आपने, योद्धा में ध के स्थान पर तीसरा किया आपने, लिब प्लस सा में भ के स्थान पर पहला किया आपने। पहला करना जस्व संधि नहीं होता है, बल्कि कौन सी संधि होती है आपकी, चर्त संधि होती है। तो लिप्सा वास्तव में चर्त संधि का उदाहरण है, ये जस्व संधि का उदाहरण नहीं, इसलिए आपका उत्तर क्या हो जाएगा, लिप्सा। सिद्ध प्लस धी में आपने इसको भी तीसरा किया और आपका शब्द क्या बना, सिद्धि। इसलिए याद रखिएगा। अच्छा, सारे उदाहरण बहुत महत्वपूर्ण हैं। यहाँ चारों ऑप्शन में जो भी आप देख रहे हो ना, तो प्रत्येक प्रश्न आपके लिए परीक्षा के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण और उपयोगी है, इसलिए प्रत्येक प्रश्न को बहुत गहराई से आप समझते चलिएगा। अगला प्रश्न मैं लेकर आता हूँ आपके लिए बहुत ही महंगा और परीक्षा के हिसाब से बहुत जोरदार, लाजवाब, भयंकर चीज़ है, धांसू चीज़ है, फाड़ू चीज़ है। एक बार आप वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि सभी साथी हमारे जुड़े और ज़्यादा से ज़्यादा इस टेस्ट सीरीज़ का लाभ उठा सकें। अगला प्रश्न है, कस्मिन पदे, किस पद में अनुनासिक संधि नास्ति, किस पद में अनुनासिक संधि नहीं है। अब थोड़ी जल्दी से आप जवाब दीजिएगा, तब तक मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि अनुनासिक संधि को हम कैसे पहचानेंगे। पहले इस प्रश्न का जवाब दें जल्दी से। एतत् प्लस मुरारी एतन मुरारी, क्या यहाँ अनुनासिक संधि नहीं है? इसको दीर्घ उ समझे भैया ना, मूर्खम। दिक् प्लस मूर्खम में दिंग मूर्खम, क्या यहाँ अनुनासिक संधि नहीं है? वाक प्लस निपुण में वांग निपुण, क्या यहाँ अनुनासिक संधि नहीं है? मृत प्लस महिमा मृण महिमा या मृण महिमा, क्या यहाँ अनुनासिक संधि नहीं है?
समझ में आ रही बात? पकड़िए जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, आई पकड़ में। दिग प्लस मूर्खम में क्या बना रखा है? दिग मूर्खम। यहाँ आगे वाले वर्ण के स्थान पर पांचवा अक्षर नहीं बल्कि तीसरा अक्षर बना रखा है। जब तीसरा अक्षर का संधि कार्य आप करते हैं तो संधि का नाम जस्त संधि होता है। ऊपर वाले में एतद प्लस मुरारी में द के बाद में पंचम वर्ण म मिला तो आगे वाले के स्थान पर भी पंचम हो गया ना, तो तत the न एतन मुरारी बना। वाक प्लस निपुण में क का पांचवा अक्षर हुआ क्योंकि आगे भी पांचवा अक्षर है, क ख ग ग ङ, वांग निपुण है बना। मृत प्लस महिमा में म के आगे पंचम अक्षर हुआ तो यहाँ त के स्थान पर भी न होता है, लेकिन न को किसी विशेष नियम से नणत्वकारी भी हो जाता है, इसलिए यहाँ पर मृण महिमा ऐसा रूप बनता है। तो कहा कि कहाँ अनुनासिक संधि नहीं है, तो तीसरे में नहीं है, क्योंकि यदि अनुनासिक संधि आप यहाँ करते तब आपका शब्द ही कुछ और हो जाता। हालांकि प्राप्त तो है, प्राप्त होती भी है, करते भी हैं, तो धिंग प्लस मूर्खम में यदि अनुनासिक संधि करते तो क का पांचवा अक्षर क ख ग ग होता और शब्द क्या बनता? धिंग मूर्खम। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा कि अनुनासिक संधि होती कहाँ है? जब वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा अक्षर आगे हो और उसके बाद में किसी भी वर्ग का पांचवा अक्षर हो, तो आगे भी पहले वर्ग, दूसरे वर्ग, तीसरे वर्ग, चौथे, पांचवें वर्ग का 1 2 3 4 में से कोई सा भी हो सकता है, और बाद में भी किसी वर्ग का पंचम या मंगल में से कोई सा भी हो सकता है। यदि ऐसा हो तो आगे वाला जो वर्ण होगा उस वर्ण के स्थान पर चाहे पहला हो, दूसरा, तीसरा, चौथा कोई सा भी हो, उसी वर्ग का पंचम वर्ण हो जाता है, है ना। आगे वाला जो अक्षर होगा उसके स्थान पर हम उसी वर्ग का पंचम वर्ण आदेश कर देते हैं। जैसे द के बाद पांचवा है तो आगे वाला भी पांचवा, द का पांचवा न होता है। इसी प्रकार से यदि यहाँ आप अनुनासिक संधि करते तो आगे पंचम वर्ण म है, इससे पहले क है, तो क का पंचम वर्ण क्या होता है? ङ, तो ये होना चाहिए था। वाक निपुण में भी क का पांचवा ङ, और मृत महिमा में भी त का हुआ न, लेकिन न को क्या हो गया? न हो गया। इस प्रकार आपकी अनुनासिक संधि पूर्ण होती है। अगला सवाल आपके लिए बहुत जोरदार है, बहुत भयंकर सवाल है। आशा करता हूँ आपको ये बहुत बढ़िया समझ में आएगा। ये लो भाई साहब सवाल आपका, समीचीनम नास्ति। एक उदाहरण ऐसा है जो आपका समीचीन है, समीचीनम अस्ति लिखा है यहाँ पर। कौन सा उदाहरण समीचीन है वो छांटना है आपको। जल्दी से जवाब दीजिएगा फटाक से, जिसने जवाब दे डाला उसकी लाइफ चिंगा लाला। पद प्लस नगह पन्नगह, क्या ये सही है? सट प्लस मुखः षण्मुखः, क्या ये सही है? जगत प्लस नाथः जगन्नाथः, क्या ये सही है? या फिर सभी समीचीन है?
जल्दी बताएं, फटाक से जवाब दो भैया, जल्दी से दो, तुरंत दे डालो, मज़ा ले लो, जल्दी करो, ले मजो ले। <clears throat> हो गया, पकड़ में आ गया। सभी क्या हैं? सही हैं। क्यों हैं? क्योंकि ये सभी अनुनासिक संधि के उदाहरण हैं। पहली बात तो अनुनासिक संधि का नियम होता है आगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा अक्षर कोई सा भी हो, बाद में किसी वर्ग का पंचम अक्षर हो तो आगे वाले अक्षर को भी हम पांचवा करेंगे। पद का पांचवा पन हो जाएगा तो पन्नगह बनेगा। षटमुख में भी वही ट का पांचवा अण होगा तो षणमुख बनेगा। जगतनाथ में त का पंचम वर्ण न होगा इसलिए जगन्नाथ बनेगा। तो याद रखिएगा, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे वर्णों के बाद यदि आपको किसी भी वर्ग का पंचम अक्षर मिल जाए तो आगे वाले वर्ण के स्थान पर भी पांचवा अक्षर हो जाता है। त की लाइन हो तो न हो जाएगा, प की लाइन हो तो म हो जाएगा, क की लाइन हो तो ङ हो जाएगा। ठीक है भाई साहब, इस प्रकार से सवाल आपका होता है। अगला सवाल देखिएगा, और भी अच्छा मिलेगा आपको। उत्तर देने में कभी भी आप कंजूसी मत करिएगा और वीडियो को शेयर और लाइक करना भी मत भूलिएगा। सीरीज़ के बाद में आपके जो भी अनुभव रहते हैं आप उनको भी शेयर करना मत भूलिएगा। तद प्लस मयम तन्मयम बनता है, तद प्लस मात्रम तन्मात्रम बनता है, मृत प्लस मयम मृण्मयम बनता है। एतेषु पदेषु कह संधि, तो फिर बताओ इन सभी पदों में कौन सी संधि है? कि तन्मयम, इसी प्रकार से आपका तन्मात्रम, इसी प्रकार से आपका मृण्मयम, तो इन सभी उदाहरणों में कौन सी संधि का योग बन रहा है? आपने देखा द के स्थान पर भी पांचवा न बनाया, द के स्थान पर भी पांचवा न बनाया, त के स्थान पर भी पांचवा न बनाया, तो पंचम वर्ण बनाने की संधि का नाम ही क्या होता है? अनुनासिक संधि। पंचम वर्ण कौन बनेंगे? या तो य बनेगा, म बनेगा, यंग बनेगा, अण बनेगा और न बनेगा। जब पंचम वर्ण में से कोई सा वर्ण आप बना लेते हो <clears throat> तो निश्चित रूप से संधि का नाम होता है अनुनासिक संधि। समझ गए क्या? लेकिन इसमें भी दो ऑप्शन है आपके सामने। अब इन दोनों में से कौन सा उत्तर आपका सही होना चाहिए, जल्दी कमेंट्स करें आप। बहुत सारे लोग अच्छा उत्तर जवाब देते हैं, सही देते हैं, लेकिन कई सारे लोग उसको गलत करके बैठ जाते हैं। तो अनुनासिक संधि तो है, लेकिन नित्य अनुनासिक संधि है या फिर नॉर्मल अनुनासिक या विकल्प अनुनासिक संधि है? बात समझ में आ रही है ना? आपने पढ़ा होगा प्रत्यय भाषायाम नित्यम, प्रत्यय भाषायाम नित्यम नियम है कि आगे पंचम अक्षर यदि किसी प्रत्यय का हो तो दो ही प्रत्यय विशेष यहाँ काम आते हैं। एक का नाम होता है मयट और एक का नाम होता है मात्रच। मात्रच जो प्रत्यय है आपका उसमें मात्र शेष रहता है <clears throat> और मयट जो प्रत्यय है आपका उसमें मय शेष रहता है। इस प्रकार से दोनों ही में मात्र से मात्रम बनता है और मय से मयम बनता है। तो जहाँ भी मात्रम और मयम आपको पद बाद में दिखाई दे तो आप समझ जाइएगा इसका मतलब यहाँ पर नित्य अनुनासिक संधि है। और नित्य अनुनासिक संधि से तात्पर्य है कि जब अनुनासिक संधि नहीं करते हैं तो वहाँ जस्व संधि प्राप्त होती है, क्योंकि जस्व संधि का नियम भी यही है, तीसरा चौथा पांचवा अक्षर पर में हो तो भाई साहब तीसरा अक्षर हो जाए, पंचम वर्ण में ही आपका ये होता है, उसमें भी यही होता है। समझ में आ रही बात? इसलिए नित्य अनुनासिक संधि कहते हैं कि मयम और मात्रम ये शब्द जहाँ मिल जाएंगे वहाँ आपको नित्य अनुनासिक संधि करनी है, अन्य जगह विकल्प से होती है। प्रश्न संख्या 16 के बाद आपका अगला प्रश्न आता है, सभी जवाब देने का फटाफट। अनुस्वार संधि में हम प्रवेश करते हैं। अनुस्वार संधि का सूत्र है, अनुस्वार संधि सूत्रम अस्ति। कौन सा अनुस्वार संधि का सूत्र है ये आपको छांटना था। मौनस्वार है, नश्चा पदांतस्य झली है, प्रत्यय भाषायाम नित्यम है, या अ तथा ब दोनों ही उत्तर हैं। कई बार मैं आपसे बोलता हूँ कि यार कम से कम प्रश्न को आप पूरा पढ़ा करो, क्योंकि प्रश्न को पूरा पढ़ने से क्या होता है कि उसका उत्तर सटीक आ जाता है। अनुस्वार संधि का नाम आते ही मौनस्वार सूत्र पढ़ा आपने और आपको लगा कि ये मेरा उत्तर है, और ऐसा करके हम गलत उत्तर लगाते हैं। यदि आगे पढ़ोगे तो नश्चा पदांत से झली, इसको पढ़ने के बाद भी लगेगा यार मैं और न को भी तो अनुस्वार होता है ना, केवल मैं को ही नहीं होता। तो जैसे ही आप ये पढ़ोगे आपके दिमाग में आएगा यार दोनों ही अनुस्वार संधि के सूत्र हैं, ये तो आप सबको पता ही है कौन सी संधि का सूत्र है ये, प्रत्यय है, वार्तिक है ये, प्रत्यय भाषायाम नित्यम अनुनासिक संधि का। तो यहाँ उत्तर में अ और ब दोनों आएंगे, इसलिए इस ऑप्शन में लिखा है तो आपका उत्तर हो जाएगा द। <clears throat> ठीक है, तो अनुस्वार संधि के हम दो सूत्र पढ़ने वाले हैं, एक मौनस्वार और एक नश्चा पदांत से झली, इसलिए इस उत्तर ऑप्शन में उत्तर हो जाएगा आपका द। अब दोस्तों ये दोनों सूत्रों में भेद क्या है याद रखिएगा। मौनस्वार जो सूत्र है वो पद के अंत में काम करता है, यानी कोई भी शब्द रूप आपका आ गया हो और शब्द रूप के अंत में म दिखाई दे <clears throat> तो व्यंजन वर्ण पर ही रहते उस पदांत म के स्थान पर ये क्या करता है, अनुस्वार करता है। <clears throat> अनुस्वार का प्रयोग स्वर के पीछे किया जाता है, एक बिंदु को अनुस्वार कहते हैं। लेकिन नश्च अपदांत से झली कहता है कि न और च का मतलब और, यानी म भी हो जाएगा और न भी हो जाएगा। उसका अपदांत में यदि झल वर्ण पर में हो, वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर पर में हो, या फिर व यह वरल आदि वर पर में हो, तो वहाँ पर भी मैं और न दोनों को अनुस्वार हो जाता है। बोला फर्क क्या है? फर्क ये है कि ये मैं का अनुस्वार करता है, ये मैं और न दोनों का अनुस्वार करता है। बोला मैं का यहाँ आ गया यहाँ आ गया तो एक ही जगह लेते। बोला नहीं, फर्क है, यदि पद के अंत में किसी शब्द रूप के अंत में मैं आएगा तो मौनस्वार को बुलाया जाएगा। यदि किसी धातु के अंत में, विशेष रूप से बता रहा हूँ सीधा, धातु के अंत में यदि मैं और न आएगा तो वहाँ पर नश्चा पदांत से झली को बताया जाएगा। जैसे हरिम प्लस वंदे। अब देखो हरिम क्या है, द्वितीय विभक्ति का एक वचन है, पद है, शब्द रूप है, तो यहाँ पर मैं को अनुस्वार करने कौन आएगा, मौन अनुस्वार आएगा। लेकिन <clears throat> कुछ ऐसी जगह है जहाँ धातुओं से ही मिल जाता है, जैसे नम प्लस शति, नम प्लस शति। अब नम क्या है, एक धातु है, धातु रूप नहीं है तो शब्द या पद नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर यदि मैं को अनुस्वार आपको करना हो तो फिर आपको नश्चा पदांत से झली जो कहता है कि धातु या किसी शब्द के पीछे भी यदि आपको म या न दोनों मिल जाए तो आप उसको अनुस्वार कर दो। इसका मतलब म को पद के अंत में भी यानी शब्द के अंत में भी होता है, और अपद का मतलब हो गया कि पद के बीच में भी होता है। जबकि न का केवल और केवल एक ही जगह आप अनुस्वार कर सकते हैं, जब किसी शब्द के पीछे हो या किसी धातु के पीछे हो, जैसे नम धातु, हन धातु, कुंठ धातु, ऐसे। ठीक है, अगला प्रश्न आपका और भी बेहतरीन होगा। जल्दी से जल्दी जवाब देने का प्रयास किया करें। आप सभी जितने भी लोग देख रहे हैं, आप सब लोगों के कमेंट्स आते हैं तो अपने आप हिम्मत आ जाती है। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक या शेयर नहीं किया तो एक बार इसे शेयर करें ताकि सभी साथी हमारे साथ जुड़े। अनुस्वार संधि का सूत्र हो गया, इसके बाद में आ जाइएगा अनुस्वार परसवर्ण संदेह सूत्रम अस्ति। अनुस्वार परसवर्ण संधि का सूत्र कौन सा है? दोस्तों अनुस्वार परसवर्ण का मतलब होता है अनुस्वार को परवर्ण के समान बना देना। मान लीजिए अनुस्वार है और उसके बाद में कोई भी आपका अक्षर है, तो उस आगे वाले अक्षर को देख करके यदि आप अनुस्वार के स्थान पर आगे के समान पांचों वर्ण आदेश कर देते हो तो वह आपकी अनुस्वार परसवर्णी है, क्योंकि बाद वाले को देख करके आपने यहाँ पांचों किया है, तो इसलिए इसका नाम ही अनुस्वार परसवर्ण संधि है। इसके आपके जो सूत्र हैं वो निश्चित रूप से एक तो वापदांत से अनुस्वार से यही परसवर्ण है, या फिर नश्च पदांत से जली है, या अ तथा ब दोनों है। जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइएगा। बहुत प्यारा सवाल है। मैं सोच रहा था थोड़ा थोड़ा सूत्रों का अभ्यास हो जाना चाहिए ताकि आपको कठिन नहीं लगे, इसलिए मैंने बीच में सूत्र आदि डाल दिए हैं। तो अनुस्वार संधि के दो सूत्र हैं, एक पदांत में वापदांत से काम करता है वा यानी विकल्प से, और एक नित्य काम करता है जो पद के पीछे काम करता है, अंत बीच में काम करता है, अनुस्वार से यही परसवर्ण। तो याद रखिएगा दोनों ही अनुस्वार के परसवर्ण करने का यानी अनुस्वार के स्थान पर पंचम वर्ण करने के सूत्र हैं। आगे बढ़ूं, उत्तर क्या हो गया आपका? अ तथा ब। अब ये दोनों कैसे कैसे अनुस्वार के कार्य को संपादित करते हैं, यही अगला अपना प्रश्न का टारगेट होगा। समीचीनम अस्ति। आइए हम अनुस्वार संधि में प्रवेश कर गए हैं। हन प्लस ता हंता, हन प्लस ता हंता। देखो हन को न को अनुस्वार हुआ और अनुस्वार का वापस परसवर्ण हो गया तो हंता बना। अन प्लस की तय में पहले हमने अम को अनुस्वार किया, फिर अनुस्वार के स्थान पर होता क्या है संधि में, तो ये भी सुन लीजिएगा कि यदि किसी धातु के पीछे या शब्द के पीछे म और न हो और उसके बाद में यदि आपके कोई वर्ण हो सामान्य, तो फिर वहाँ पर आप क्या करते हो, न के स्थान पर या म के स्थान पर अनुस्वार कर देते हो। अब अनुस्वार के बाद में भी यदि कोई वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा अक्षर मिल जाता है तो अनुस्वार के स्थान पर आगे वाले वर्ण के समान पंचम वर्ण हो जाता है। इसलिए यहाँ पहले हन का हम किया जाता है, फिर ता किया जाता है, फिर अनुस्वार है बेचारी स्त्री जाति की, बोला इसका ब्याह कर दो, तो बोला मुझे मेरे जैसा ही चाहिए। अनुस्वार का उच्चारण नाक से होता है इसलिए नाक वाला चाहिए। अब नाक वाले तो आपके पास में यम गणना ये 5 ही हैं। अब जो तय के लाइन का अक्षर है जिसका नाम न है वो यहाँ करके बैठ जाएगा। तो हंता, अन प्लस की तय में न का अनुस्वार करोगे, अनुस्वार के बाद में क है तो क वर्ग का पांचवा अक्षर अंकित हो जाएगा। अन प्लस की तय में न का अनुस्वार करेंगे, उसके बाद में वही आगे वाले का पांचवा च च ज ज अंचित बनेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी उदाहरण मैंने तीनों इसमें लिखे हैं आप लोगों के लिए, तीनों के तीनों उदाहरण एकदम सही हैं। बहुत सारे लोग गलत बता देते हैं, फिर करते हैं सर गलती हो गई हमसे, हम तो समझ ही नहीं पाए थे इसको, अब समझ में आ रही बात। चलो देर आए दुरुस्त आए, समझ में तो आई गई ना आपके बात। अगला प्रश्न है, आगे बहुत भी अच्छे प्रश्न आपके सामने आएंगे। समीचीनम अस्ति, निम्न में से कौन सा सही है ये आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, वापदांत से मैंने आपको एक सूत्र लिखा है ना अभी अभी, वापदांत से कहता है जब किसी पद के अंत में आपको अनुस्वार करना हो तो विकल्प से करिएगा, है ना। अब देखो सम क्या है, उपसर्ग है, यम भी सामान्य शब्द है, पुम आदि शब्द है, पुरुष का पर्याय, ये सभी पद हैं और पद के अंत में मैं को हम क्या करना चाहते हैं, अनुस्वार। तो सूत्र तो आपका नश्चा पदांतस्य जली और मौनुस्वार वो भी काम कर सकता था। मौनुस्वार से आपने अनुस्वार कर लेंगे, ये देखिए अनुस्वार यहाँ किया हुआ है ना। तो पहले तो अनुस्वार का काम तो संयम बना, लेकिन एक नियम है जिसके द्वारा क्या होता है, अनुस्वार प्रसवण का कार्य किया जाता है और वो अनुस्वार का कार्य वापदांतस्य से विकल्प से होता है पद के अंत में। इसलिए मैं के स्थान पर साथ में क्या हो गया, ये देखो अनुनासिक ये आदेश हो गया पर के समान। यम लोकम में भी पर के ल के समान मैं को ल बना दिया यम लोकम, और बाकी नहीं हुआ एक बार विकल्प से होता है ना इसे, इसलिए मैं को अनुस्वार करके यम लोकम कर दिया। पोम प्लस लिंगम में मैं को अनुस्वार किया पहले, फिर अनुस्वार को ल के समान बनाओगे तो पुल्लिंगम बनेगा, नहीं तो भैया पुम के मैं को अनुस्वार कर दो, डायरेक्ट लिख दो पुल्लिंगम, तो इस प्रकार का शब्द बनेगा। बात समझ में आ रही है आपके? <clears throat> बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपके लिए लेता हूँ, और भी अच्छा प्रश्न होगा, है ना। समीचीनम नास्ति, आगे के कुछ सूत्र हैं जिनके माध्यम से हम अगला जो है टारगेट लेके चलेंगे। इसके बाद में सब इन्हीं के उदाहरण और बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण आने वाले हैं, ठीक है। तो अगली जो संधियाँ हमारी होगी उसमें हम पूर्व सवर्ण संधि का, तोरली सूत्र की लत्व संधि का, सस्सु अटी सूत्र जो है छत्व संधि का, और स्तोचुना आदि जो सूत्र हैं वो छुत्व संधि को सारी चर्चाएं हम करेंगे, ठीक है। ये 10 सवाल आज आपके हो गए हैं। थोड़ा स्वास्थ्य मेरा ढीला है, बोलने से भी आपको लग रहा होगा, इसलिए मैं आज की क्लास को यहीं विराम देता हूँ। प्यारे साथियों, 10 आपके जो हुए हैं प्रश्न, वो 10 प्रश्न नहीं है बल्कि 40 प्रश्न हैं, इसलिए इनका आप अधिक से अधिक अभ्यास करें। और कल फिर हमारी शाम के सुबह के दोनों क्लास रेगुलर चलती रहेंगी। शाम की क्लास का टाइमिंग रात को 7 से 8 रहता है और सुबह की क्लास जो अपनी चल रही है उसका टारगेट या उसका समय जो है वो आपका सुबह 7:30 से 9:30 बजे 8:30 बजे तक रहेगा। तो थोड़ा स्वास्थ्य मेरा इसलिए नरम था, इसलिए मैं ज़्यादा आपसे बात कर नहीं पाऊँगा, ठीक है, क्योंकि अभी आराम कर लूँगा तो आगे वापस उठ खड़ा होऊंगा और बार बार परेशान रहूँगा तो फिर क्या पता गिर के पड़ जाऊँ, है कि नहीं। तो आज 10 सवालों के साथ विदा लेता हूँ। संस्कृत सरस्वती मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करिएगा और इंस्टॉल करिएगा। कोर्स आपको अच्छा लगे तो आप उसको पढ़िएगा, अदरवाइज़ उसमें मिलने वाली टेस्ट सीरीज इसी तरह की टेस्ट सीरीज मिल रही हैं और कुछ लोग अधीर हो जाते हैं, अधीर होने की आवश्यकता नहीं है, आप मस्त रहें। समय के साथ मैं आपके साथ चल रहा हूँ और अपने एप्लीकेशन में जो टीचिंग मेथड के नोट्स हैं वो भी मैं जल्दी ही 1-2 दिन में अपडेट करके डाल दूँगा। टाइपिंग वाइपिंग करवा उसको अपडेट करवाएं ताकि और अच्छा मैटर आपको मिल सके। हर टॉपिक के पीछे धीरे धीरे मैंने 5-6 टेस्ट पेपर डाल भी दिए हैं, धीरे धीरे आपको टेस्ट पेपर भी मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो संस्कृत सरस्वती यूट्यूब चैनल पर जो भी मैटर की अपेक्षा आप रखते हैं वो भी आपके लिए हो जाएगा। इसके अलावा विशेष बात यह है कि अपनी जो पुस्तक है संस्कृत सरस्वती हितोपदेशिका, वो आपको बाज़ार में अब मिल जाएगी। पुस्तक कौन सी अपनी? संस्कृत सरस्वती हितोपदेशिका पुस्तक है, सरस्वती के नाम से पुस्तक है, लेखक आप समझते ही हैं राम कुमार जाट के नाम से है इनका। RBD publication में आती है। तो संस्कृत सरस्वती पुस्तक जिसमें पूरा का पूरा नया पाठ्यक्रम आपका इसमें जोड़ दिया गया है। आप चाहे समय ज्ञान की बात करें, चाहे संख्या ज्ञान की बात करें, अलंकार की बात करें, राजस्थान के साहित्यकार की बात करें, ये सारे टॉपिक इसमें जोड़ करके शानदार तरीके से, बहुत बढ़िया तरीके और व्यवस्थित तरीके से मैंने आपके सामने रख दिए हैं। ये पुस्तक आज से आपको सब जगह उपलब्ध हो जाएगी। जहाँ भी उपलब्ध नहीं हो रही है, आप किसी भी दुकान पर जाते हैं तो वहाँ जाकर कहिए कि रामकुमार सर की सरस्वती बुक जो RBD publication से आती हैं वो हमें उपलब्ध करवाइएगा। दुकानदार अपने आप मंगवाएगा और आप लोगों को प्राप्त प्रदान कर देगी। बहुत बढ़िया डायग्राम से, बहुत अच्छे विषय वस्तु और साथ में क्वेश्चन आंसर के जो अभ्यास प्रश्न शानदार हैं। और जल्दी ही मैं इसके साथ ही आप मॉडल पेपर जो है अपना संस्कृत सरस्वती का व्याख्यात्मक मॉडल पेपर है, आप उसका भी अभ्यास करिएगा। उसके अलावा टॉपिक वाइज यदि आप टेस्ट पेपर चाहते हैं, टॉपिक वाइज यदि आप बुक चाहते हैं तो जल्दी ही 10 दिन का समय के बाद में लगभग 11वीं 12वीं दिन आपको ये पुस्तक भी मार्केट में जल्दी मिल जाएंगी। तो पढ़ते रहिएगा सरस्वती सीरीज़ को, यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप जुड़े रहिएगा। एप्लीकेशन आप डाउनलोड करें, सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं ले रहे तो भी कोई समस्या नहीं है, पर आप पढ़ते रहें, उसमें बहुत सारे टेस्ट पेपर आदि आपको मिलेंगे। तो ईश्वर करे कि आप सब अच्छा पढ़ें और सब आपकी परीक्षा में आए। आज शाम की जो रात की क्लास होगी उसमें भी आप जुड़िएगा। आपके ये जो भी नया टॉपिक जुड़ा है संख्या ज्ञान हम वहाँ पढ़ रहे हैं, तो वहाँ भी संख्या ज्ञान यदि आप पढ़ोगे तो निश्चित रूप से आपको कक्षा में याद हो जाएगा। प्रयास करेंगे कि आप लोगों को सारा कुछ याद करके भेजें ताकि परीक्षा के ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपके सही हो सके। कल सुबह 7:30 बजे फिर मिलूँगा टेस्ट पेपर के साथ, और आज रात को मैं 7 बजे क्लास में संख्या ज्ञान के दूसरे एपिसोड के साथ मिलूंगा। कल भी आप 2200-2400 लोग लाइव देख रहे थे, अच्छा लगा। आशा करता हूँ आज हम 3000 के पार पहुँचेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।